Hello guys, I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो आज हम करने वाले हैं BSOG-173 Block-2 unit-8। आइए शुरू करते हैं। इन्वायरमेंटल पर्सपेक्टिव। तो हम आते हैं सबसे पहले कि what is environment. तो एनवायरनमेंट का मतलब ये होता है ना कि जो भी बायोटिक या एबायोटिक एस्पेक्ट होती है, जैसे एबायोटिक की अगर हम बात करें तो एटमॉस्फेयर ले लो, वाटर, मिनरल्स, एनर्जी, ये सारी चीज़ें ले लो। एंड अगर बायोटिक की बात करें तो जो भी ऑर्गेनिज्म होती है, चाहे वो सिंपल हो, कॉम्प्लेक्स हो, जो भी लिविंग बींग्स होती है वो आ सकती है, ठीक है, इसके अंदर। तो ये सारे का जो कॉम्बिनेशन होता है उसे एनवायरनमेंट बोलते हैं। अगर हम ओवरऑल कैलकुलेट करने की कोशिश करें तो एनवायरनमेंट का मतलब जो भी आपको सराउंड करती है ना, वो सारी चीज़ों को एनवायरनमेंट के अंदर में ही कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। अब इसको दो तरीके से अंडरस्टैंड कर सकते हैं, एक होता है ह्यूमन मेड एनवायरनमेंट और दूसरा है सोशल मेड एनवायरनमेंट। तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं ह्यूमन मेड एनवायरनमेंट। तो जो भी ह्यूमन बींग्स होता है ना, वो हमेशा इंटरैक्ट करते रहता है एनवायरनमेंट के साथ, ताकि उसको मॉडिफाई कर सके अपने अकॉर्डिंग, अपने ज़रूरत के अकॉर्डिंग, हमारी जो भी रिक्वायरमेंट है उसके अकॉर्डिंग हम उसे चेंज करते रहते हैं टाइम टू टाइम। तो इसी प्रोसेस ऑफ डेवलपमेंट में ना ह्यूमन मेड एनवायरनमेंट को ना एक मैनीफोल्ड की तरह देखा। फॉर सपोज आप ऐसा कर सकते हो कि जो क्रॉप फील्ड होता है या फिर जो भी सिटीज़ वगैरह में आप देखते हो, जो भी इंडस्ट्रियल एरिया आप देखते हो, ये सारी ह्यूमन मेड एनवायरनमेंट हो जाएगी, because ये इंसानों ने बनाया है एनवायरनमेंट से, मतलब हेल्प लेके। लाइक आप कह सकते हो जो जब उसमें चेंजेस लाते हैं, फॉर सपोज अगर हम कोई डैम बना रहे हैं तो वो भी एक ह्यूमन मेड है, राइट, हमने बनाया है उसे, वो नेचुरली नहीं था। ऑब्वियसली पानी नेचुरल है हमें माना जाता है, but still the thing is हमने उसे अपने अकॉर्डिंग उसको चेंज किया है, ठीक है। तो दिस इज़ द थिंग। अब आते हैं सोशल एनवायरनमेंट पे। तो जो भी सोशल सेटअप होता है उस वो डिराइव करता है हमारे सोशल एनवायरनमेंट को, मतलब जो भी हमारा कल्चरल नॉर्म्स, वैल्यूज़, जो हमारा पॉलिटिकल, इकोनॉमिक, रिलीजियस इंस्टीट्यूशन होते हैं, ये सारे से बनता है हमारा सोशल सेटअप, ठीक है। अब अगर हम सोशो कल्चरल एनवायरनमेंट की बात करें तो जो इम्पोर्टेंस की हम बात करते हैं वो ये है कि जो भी हमारा प्राइमरी इंस्टीट्यूशन, मतलब जो मेन हमारा होता है ना, वो हमारा है फैमिलीज जो भी होती है, ठीक है, जो इंडिविजुअल जो सोसाइटी में रहते हैं वो लोग, क्योंकि ये सारे लोग इन्वॉल्व होते हैं बहुत सारे फंक्शन जैसे रिप्रोडक्शन, सोशलाइजेशन, ऑब्वियसली ये रिप्रोड्यूस करते हैं बेबीज़ वगैरह, सोशलाइज करते हैं, राइट, अलग अलग लोगों से मिलते हैं। इवन अगर हम जानवरों की भी बात करें तो वो अलग अलग टाइप के जानवर से मिलती है, उनका वो प्रोसेस होता है, राइट। देन ट्रांसफ़र करना अपने कल्चरल ट्रेडिशन को, लाइक हमारे मतलब फैमिली ने, हमारे पेरेंट्स ने हमें वो संस्कार, वो कल्चर के बारे में नॉलेज दी है, राइट। तो दैट इज़ द थिंग कि हम ट्रांसफ़र करते हैं कल्चरल ट्रेडिशन को एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में।
तो एक बोल सकते हैं कि एक प्रॉपर या फिर इम्प्रॉपर यूज़ जो होता है ना नेचुरल रिसोर्सेज का, वो डिसाइड करता है कि इन्वायरमेंटल डिस्ट्रक्शन या डिग्रेडेशन होगा। अगर हम बहुत ही एडवांस हाई लेवल पे यूज़ कर लेते हैं तो दैट इज़ हमारा डिस्ट्रक्शन होगा, अगर हम मिनिमल यूज़ करते हैं तो वो प्रोटेक्टेड रहेगा, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं। अब आते हैं relationship between development and environment. तो जो भी मटेरियल या सोशल पॉवर्टी की हम बात करते हैं, चाहे वो मटेरियल के फॉर्म में हो कि हमारा सामान हमें कम पड़ रहा है, या फिर जो भी social poverty in the sense की गरीबी है पूरे सोसाइटी में, या फिर इनइक्वलिटी है बहुत ज़्यादा, तो ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा मतलब कोज करती है एनवायरमेंटल डिवास्टेशन को, मतलब एनवायरमेंटल प्रॉब्लम्स को। तो अगर हम देखें तो दोनों एनवायरनमेंट और डेवलपमेंट एक दूसरे पे इंटरडिपेंडेंट है। हम कभी भी बिना एनवायरनमेंट के डेवलपमेंट नहीं कर सकते, बिना डेवलपमेंट के एनवायरनमेंट नहीं हो सकता। आ, मतलब काइंड ऑफ अगर हम बात करें तो जो इम्पैक्ट होता है ना एनवायरनमेंट का डेवलपमेंट के ऊपर, तो आई मीन डेवलपमेंट का एनवायरनमेंट के ऊपर, तो सब दो तरीके की होती है, एक पॉजिटिव इम्पैक्ट होगा, एक नेगेटिव इम्पैक्ट होगा। अगर हम पॉजिटिव की बात कर रहे हैं तो अगर हम छोटे छोटे डैम, वाटर डैम क्रिएट करते हैं ना, बड़े नहीं छोटे से, और इन्वायरमेंट फ्रेंडली टेक्नोलॉजीज़ का यूज़ करते हैं, जैसे बायोगैस का यूज़ कर लिया, सोलर प्लांट्स का यूज़ कर लिया, ऐसी सारी चीज़ें जो इन्वायरमेंट फ्रेंडली हैं। और जो भी डेवलपमेंट इनिशिएटिव्स हम लेके आ रहे हैं ना, वो वैसे हो जो थोड़े से आ, मतलब ट्रेडिशनल चीज़ों, ट्रेडिशनल मेथड को फुलफ़िल करता हूँ, तो हमें जो इम्पैक्ट मिलेगी वो पॉजिटिव होगी। लेकिन अगर हम लार्ज डैम, मतलब लार्ज डैम क्रिएट करते हैं, या फिर अगर जो हमारा ट्रांसपोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर है वो बहुत ही एडवांस लेवल पे बढ़ चुका है, हमारी वाटर डैम्स है, सिटीज़ वगैरह में आप देखते हो ना कई सारी चीज़ें कि हम नेचुरल रिसोर्सेज को माइन कर रहे होते हैं, रॉ मटेरियल को ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कर रहे होते हैं, एनर्जी का यूज़ कर रहे होते हैं, तो इसकी वजह से नेगेटिव इम्पैक्ट होता है। और क्योंकि ये नेगेटिव इम्पैक्ट होता है तो ये सिर्फ हम पे नहीं होता, सारे नेचुरल हैबिटेट जो होता है उस पर होती है। इवन आपकी जो सॉइल होती है ना वो भी फर्टाइल नहीं रहती, पोल्यूशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। आप दिल्ली की एग्जांपल तो ले ही सकते हो, इनफैक्ट दिल्ली के आजकल तो सारे शहरों में पोल्यूशन है बहुत ज़्यादा, हम दिल्ली को ब्लेम ही नहीं कर सकते हैं। एंड then climate change भी होता है, क्लाइमेट चेंज तो लाइक ग्लोबल इशू है, हमें पता है ऑलरेडी। तो ये चीज़ें अफेक्ट करती है पब्लिक के हेल्थ को, बायोडाइवर्सिटी हमारी लॉस होती है और हमारे इकोसिस्टम को प्रॉब्लम होती है, हमारी लाइवलीहुड में सिक्योरिटी थ्रेट आ जाती है बिकॉज बीमारियाँ बढ़ने लगती है, बहुत सारी चीज़ें, पानी की शॉर्टेज होने लगती है, तो ये सारी प्रॉब्लम होती है। तो ये है नेगेटिव इम्पैक्ट। तो बहुत ज़रूरी है कि हम किस तरीके से यूज़ कर रहे हैं एनवायरनमेंट को, वो हमें पता होना चाहिए। देन अब आते हैं एनवायरमेंटल पर्सपेक्टिव से। तो सबसे पहला क्लासिकल पर्सपेक्टिव, तो इसके चार कैटेगरी हैं। पहला स्टीवर्डशिप। तो स्टीवर्डशिप का मतलब है जहाँ पे ना जो ह्यूमन होती है वो एक एब्सोल्यूट प्रिविलेज होल्ड करती है या फिर उनका सबसे बड़ा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होता है। मतलब जो भी इस आइडियोलॉजी को मानता है ना स्टीवर्डशिप का, वो ये कहते हैं कि जो एक इंसान होता है उसके पास पूरी प्रिविलेज एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती है एनवायरनमेंट को लेके, तो ये उनकी ड्यूटी बन जाती है कि वो एनवायरनमेंट को रिस्पेक्ट करे और उसको रिस्पेक्ट के साथ ट्रीट करे, उसको प्रोटेक्ट करे। दूसरा है इम्पेरियलिज्म। तो इम्पेरियलिज्म का ये है ना कि इम्पेरियलिज्म व्यू के सपोर्टर्स ये मानते हैं कि भगवान ने इंसानों को राइट दिया है कि हम नेचर को कंट्रोल कर सकते हैं और हमने नेचर और भगवान को बिल्कुल सेपरेट माना है, ठीक है, कि भगवान अलग है, नेचर अलग है। और अगर उनकी हिस्टोरिकल नहीं मॉडर्न व्यू पॉइंट की भी अगर हम बात करें जो साइंस के ऊपर बेस्ड है, तो उनका ये मानना है कि साइंस अच्छी चीज़ है बिकॉज साइंस नेचर में डिसिप्लिन लेके आती है कि किस तरीके से नेचर को हम रीबिल्ड करके अपने अपने अकॉर्डिंग यूज़ कर सकें। तो ये है इम्पेरियलिज्म। अगर हम आते हैं रोमांटिसिज्म पे, तो रोमांटिसिज्म जो इस व्यू पॉइंट को सपोर्ट करते हैं उनका ये मानना है कि जो भी नए ज्योमेट्रिकल स्कल्पचर्स होते हैं ना, मतलब जो भी पार्ट ऑफ द अप्रोच होते हैं कि फॉर सपोज इन्वायरमेंट या फिर उसकी वैल्यूज़ को ना वो कंसीडर ऐसे ही नहीं करते कि अपने फ़ायदे के लिए यूज़ कर लिया, इंस्टेड वो ना मतलब नेचर को एक बहुत ही खूबसूरत हिस्सा मान के उसको भगवान की तरह ट्रीट करते हैं। और उनका ये मानना है कि नेचर बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल है अगर हम उसके नेचुरल स्टेट पे उसको रखने देते हैं और कुछ भी चेंजेस नहीं करते एज अ ह्यूमन, उसमें कोई इम्प्रोवाइजेशन नहीं होनी चाहिए, तो तब जाके नेचर और ज़्यादा खूबसूरत होती है, ऐसा इनका मानना है, ठीक है। अब आता है यूटिलिटेरियन या फिर हेडोनिस्ट पे। तो इनका ये मानना है ना कि लाइक एनवायरनमेंट से पहले वो जो एक इंसान की, एक पर्सन की हैप्पीनेस या फिर कंटेंटमेंट होती है ना, वो कितना सेटिस्फाइड है, उसको वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं, ठीक है। और उनका ये कहना है कि जैसे कि एनिमल्स की अगर हम बात करें तो वो प्लेजर या पेन को फील कर पाते हैं, बट प्लांट्स नहीं फील करते, उनकी कोई भी फीलिंग्स नहीं होती है, इसलिए प्लांट्स को as a means of earning use करनी चाहिए जिससे कमा सके, हम अपने लिए इनकम जनरेट कर सकें, ऐसा इनका मानना है, मैं नहीं बोल रही। <laughs> देन हाउएवर ये भी बोला जाता है, इनफैक्ट ऐसा नहीं है कि ये बहुत ही ख़राब है, आ, इनमें बहुत सारे रीजंस हैं जिससे जिसके थ्रू वो इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट करना चाहते हैं। वो चाहते, वो इंजॉय भी करते हैं फूड चेन को, जो भी हमारा फूड चेन है, और ये भी वो करते हैं कि हम इन्वायरमेंट को किस तरीके से अपने फ़ायदे के लिए इम्प्रोवाइजेशन करके यूज़ कर सकते हैं। ओवरऑल हम ये कह सकते हैं इसमें, ठीक है।
अब आते हैं नेक्स्ट पे, जो ना ओके दो से तीन टॉपिक है, that is sustainable development perspective, फिर sustainable development and discourse, and एक जो 8.4.2.2 में है, ठीक है। तो ये मैं स्किप कर रही हूँ टॉपिक्स को बिकॉज इसमें वो सारी चीज़ें जो भी लिखी हुई है ना, वो ओवरऑल अगर हम ओवरऑल समझें ना तो वो सारे हम बाकी चैप्टर्स में और इस चैप्टर्स में भी हमें पता है कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या है, उसकी पर्सपेक्टिव पर्सपेक्टिव क्या है, उसका डेफिनेशन क्या है, वो कब आया था, कैसे आया था, किस तरीके से इम्प्लीमेंट होती है, ओवरऑल हमें पता है, राइट। लेकिन अगर आपको लगता है कि आपको नहीं पता या फिर आपको लगता है मैं एक्सप्लेन कर दूँ तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, मैं अलग से टॉपिक ये सारे टॉपिक्स पे बना दूँगी। बट इस टाइम क्योंकि मुझे लगा नहीं उतनी इंपॉर्टेंट, बिकॉज हम एग्ज़ाम के पर्सपेक्टिव से पढ़ रहे हैं कि हम जल्दी से जल्दी कवर अप कर सकें और मेन पॉइंट्स हमें मिल जाए, तो इसलिए मैं इसे इग्नोर कर रही हूँ। बट अगर आप बोलोगे तो मैं बना दूँगी, ठीक है। तो हम सीधा आते हैं अभी सस्टेनेबल डेवलपमेंट पे और सुइटेबल स्ट्रेटेजी। तो जो सुइटेबल स्ट्रेटेजी में सबसे पहला पॉइंट ये बताया गया, जो एक पॉलिटिकल सिस्टम होती है ना वो सिक्योर करती है कि किस तरीके से सिटीज़न का पार्टिसिपेशन होना चाहिए डिसीजन मेकिंग में, ओके। जो दूसरा पॉइंट है वो है इकोनॉमिक सिस्टम को लेके कि जो इकोनॉमिक सिस्टम है वो जनरेट कर सकती है ज़्यादा से ज़्यादा सरप्लस टेक्निकल नॉलेज को, ताकि लोगों के पास इतनी नॉलेज हो कि वो किस तरीके से टेक्नोलॉजी की यूज़ कर रहे हैं। टेक्निकल नॉलेज होनी चाहिए उनके पास। जितना ज़्यादा टेक्नोलॉजी या फिर टेक्निकल नॉलेज इंक्रीज़ होगी उतना ज़्यादा इकोनॉमिक फ़ायदे में रहेंगे, ठीक है। एंड तीसरी चीज़ है सोशल सिस्टम। अब सोशल सिस्टम ये होता है ना कि आप जितनी भी प्रॉब्लम्स होती है एक सोसाइटी की, ठीक है, डेवलपमेंट के पर्सपेक्टिव से, उसकी प्रॉब्लम की सोल्यूशन आप ला सको। एज अ स्टेट आप उस प्रॉब्लम को सोल्यूशन दो ताकि वो बेटर हो सके, इम्प्रूव हो सके, सही हो सके, ठीक है। Then fourth point is a production system. अब प्रोडक्शन सिस्टम में हम इस चीज़ का कि जो भी हमारा इकोलॉज-, इकोलॉजिकल बेस होता है, ठीक है, उस चीज़ को हम कैसे प्रिजर्व करके रख सकते हैं। मतलब इन्वायरमेंट को प्रिजर्व करने के साथ साथ हमारा प्रोडक्शन कैसे होगा। ओबियसली प्रोडक्शन के बिना तो चलेगी नहीं ना पूरी सोसाइटी या फिर जो भी स्टेट है, कंट्री है, तो ये बहुत ज़रूरी है। बट फिर भी हमारे इकोलॉजिकल बेस जो होती है उसको भी प्रिजर्व करने की ओर हम एक मतलब रोल प्ले करते हैं, ठीक है। Then fifth point is a technological system. अब टेक्नोलॉजिकल सिस्टम में नए solutions, still the same thing कि हम नए नए सोल्यूशंस को कंटिन्यूसली सर्च करते रहते हैं कि कैसे हम एक प्रॉब्लम को आ, का सोल्यूशन निकाल सकते हैं, ठीक है, ताकि हम लाइफ को और ईजी कर सकें। Then next is international system, जो कि ये करती है कि हमारा जो ट्रेड एंड फाइनेंस है वो किस तरीके से सस्टेनेबल पैटर्न पे चल पा रही है, प्रॉपर हमारा ट्रेड एंड फाइनेंस सही तरीके से हो रही है, स्मूथ रन कर रही है बिना किसी चीज़ को हैम्पर किए या फिर हार्म किए।
अब है next point that is an administrative system. अब ये चीज़ें फ्लेक्सिबल होती है और इसमें एक कैपेसिटी होनी चाहिए कि सेल्फ करेक्शन कैसे कर सकें। मतलब जो भी एक कंट्री का एडमिनिस्ट्रेटिव पूरा सेटअप होता है कि वो किस तरीके से चीज़ों को एडमिनिस्टर कर रहा है, उसके अंदर ये पावर या कैपेबिलिटीज़ होनी चाहिए कि वो अपनी चीज़ों को सेल्फ रियलाइज़ करके और उसे करेक्ट भी कर सके, ठीक है। अब आता है criticism of the concept of sustainable development. अब हमें क्योंकि पता है कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट बहुत अच्छी चीज़ है, हमने पढ़ ली सारी पॉजिटिव चीज़ें। अब आते हैं नेगेटिविटी पे कि लोगों ने इसे क्रिटिसाइज़ किस किस फोल्ड पे किया है या फिर किस किस पॉइंट पे किया है, ठीक है। तो सबसे पहला अगर हम बात करें तो sustainable development logical contradiction and semantic ambivalence, ठीक है। तो जो भी स्कॉलर्स जैसे कि रमेश दीवान, इनका अगर हम माने तो वो ये कहते हैं कि सस्टेनेबिलिटी और डेवलपमेंट दोनों कंट्राडिक्टरी है, वो एक साथ चल ही नहीं सकती हैं। वो कभी भी पॉसिबल नहीं है कि हम डेवलपमेंट और सस्टेनेबिलिटी एक साथ कंटिन्यू करें, because sustainability में हम बात करते हैं कि uh, बहुत कम मतलब मिनिमल यूज़ होना चाहिए और डेवलपमेंट का ऑब्वियसली हमें पता है कि ज़्यादा से ज़्यादा हम ग्रोथ कर रहे हैं हर फील्ड में। तो अगर हम ग्रोथ कर रहे हैं तो ऑब्वियस सी बात है इन्वायरमेंट तो हिंडर होगी, ऐसा इनका मानना है। तो वो इस फोल्ड पे उन्होंने सबसे पहले क्रिटिसाइज़ किया है उसको, ठीक है। Then the second point is definition of sustainable development vague and ambiguous. तो जो मीनिंग है ना सस्टेनेबल डेवलपमेंट का, वो बहुत ही डिफरेंट होता है हर डिफरेंट ग्रुप या फिर कंट्री के लिए। वो सेम नहीं होता हर किसी के लिए कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट का मतलब ये है एक चीज़, नहीं, सब के लिए थोड़ा थोड़ा डिफरेंट होता है। तो सेविला गुजमैन एडवर्डो, एक तो इनका नाम यार कितना ख़राब है, एंड ग्राहम वुडगेट, इनका ये मानना है कि ये जो डिफ्रेंशिएशन होता है, ठीक है, मतलब वो जो डिफ्रेंशिएशन को वो हाईलाइट करते हैं और जो मीनिंग ऑफ सस्टेनेबल डेवलपमेंट है ना, वो ना उन्होंने दोनों नेशन पे, जो इंडस्ट्रियलाइज नेशन है और जो लेस इंडस्ट्रियलाइज नेशन है, मतलब बोल सकते हैं जो कोर है और जो पेरीफेरी कंट्रीज है, उन दोनों पर अप्लाई करके उन्होंने ये बोला सस्टेनेबल डेवलपमेंट अगर हम इंडस्ट्रियलाइज सेक्टर की बात करें तो वो फिर भी कर सकते हैं, उनके पास कैपिटल है। और लाइक होता है ना कि आ, कहते हैं ना किसी भी चीज़ का, किसी भी लॉ का या कुछ भी होता है तो उसका इफेक्ट सबसे ज़्यादा गरीबों को होती है। अमीर अमीर लोग तो फिर भी उस चीज़ को, फॉर सपोज अगर अमीर बीमार पड़ गया है जस्ट बिकॉज पोल्यूशन बहुत ज़्यादा फैल रही है तो वो हॉस्पिटल में जाएगा, अच्छे से अच्छे ट्रीटमेंट करवाएगा, बट गरीब कैसे जाएगा, राइट? उसको तो सरकारी में जाना पड़ेगा ना, बिकॉज पैसे कम है उसके पास। तो ये चीज़ें हैं। तो अगर हम अंडर डेवलप्ड वाले की बात करें जो लेस इंडस्ट्रियलाइज है, तो वहाँ पे ना उनकी मतलब ये चीज़ें पहली तो पहला ये कि उनको रियलाइजेशन होता है एक इकोनॉमिक ग्रोथ का, और दूसरा ये कि ये जो लेवल ऑफ कंजम्पशन ना वो उसे प्रमोट करते हैं, मतलब इंक्रीज़ होता है लेवल ऑफ प्रोडक्शन। अब इसमें मेन चीज़ ये है ना कि लाइक लाइक वेट।
एक एग्जांपल देती हूँ कि फॉर सपोज़ हमें पता है क्लाइमेट चेंज ग्लोबल प्रॉब्लम है, राइट। लेकिन क्लाइमेट चेंज क्यों होता है? जब ग्रीन हाउस गैसेस बहुत ज़्यादा इमिट हो जाती है, राइट। अब ये ऐसा तो है नहीं कि एक कंट्री कर रही है, सब कंट्री से थोड़े थोड़े निकल रहे हैं, पर ज़्यादा जो ग्रीन हाउस गैसेस इमिट हो रही है वो डेवलप्ड कंट्री से होगी, ये चीज़ें हमें पता है, राइट। बट फिर भी क्लाइमेट चेंज का प्रॉब्लम तो सबको इक्वली झेलना पड़ रहा है ना। दैट इज़ द थिंग कि अमीर लोग तो फिर भी वो चीज़ें हैंडल कर पाते हैं या फिर उनके पास बहुत सारी टेक्नोलॉजीज़ हैं, वो अलग-अलग टेक्नोलॉजीज़ का यूज़ करके इस चीज़ को नॉर्मलाइज़ कर सकते हैं। बट बाकी चीज़ों के लिए जो गरीब कंट्रीज़ है, जिसे हम पेरीफेरी कंट्रीज़ बोलते हैं, उन्हें बहुत सारी प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती है। जो थर्ड क्रिटिक है वो है critic related to operational substance. तो इसमें अनिल अग्रवाल ये जो भी है क्रिटिक्स, वो ये पूछते हैं, मतलब सबसे पहले तो वो ये सवाल पूछते हैं कि कौन है जो हमारे फ्यूचर के राइट को इंश्योर करने वाला है, जबकि हम ऐसे सोसाइटी में रह रहते हैं जहाँ जो हाईली डिवाइडेड है। मतलब क्योंकि हमारी एक एक सोसाइटी नहीं है, राइट, काफ़ी डिवाइडेड है। लाइक एक तो कंट्रीज़ कितनी सारी है और एक कंट्री में भी कितने सारे स्टेट्स हैं, स्टेट्स के अंदर भी कई सारे विलेजेस वगैरह भी होते हैं और बहुत सारी होते हैं, राइट। तो इस डिवाइडेड सोसाइटी में कौन है जो हमारे फ्यूचर के नीड्स को इंश्योर कर रहा है, फ्यूचर जनरेशन के नीड्स को, ठीक है। सबसे पहले तो उनका ये था। और दूसरी चीज़ वो ये कहते हैं कि जो डेफिनेशन है सस्टेनेबल डेवलपमेंट का, वो किस फ्यूचर जनरेशन की बात कर रहा है, सिर्फ अमीरों के फ्यूचर जनरेशन के या फिर गरीबों के भी। एंड अगर सबकी बात हो रही है तो इंश्योर कैसे होगी ये चीज़ें। तो दैट इज़ द पॉइंट जहाँ पे आई थिंक आप समझ सकते हो, राइट, कि अगर हम बात कर रहे हैं कि फ्यूचर जनरेशन की नीड्स को प्रोटेक्ट करना है, तो चलो हम अगर मेरे पास एक करोड़ रुपए है तो हो सकता है मैं पचास लाख रुपए यूज़ करूँ और पचास छोड़ दूँ अपने फ्यूचर जनरेशन के लिए। बट उनका क्या जिनके पास सौ रुपये ही है और वो एक दिन में सौ रुपये इसलिए कमाते हैं ताकि वो उस दिन खर अ, मतलब उस दिन का अपना पूरा घर चला सके एंड नेक्स्ट डे फिर उन्हें अर्न करना है, जो डेली वेजेस लेबर होती है। तो वो उनकी बात करें, उनके बिहाफ पे उन्होंने ये क्रिटिसाइज़ किया, ठीक है। Then the next point is critic related relating to politics of sustainable development. तो यहाँ पे के आर नायर ये बोलते हैं कि जो कंसेप्ट है हमारा सस्टेनेबल डेवलपमेंट का, वो उनके थ्रू आया है जो खुद ही अनसस्टेन्ड है, मतलब जो खुद ही अनसस्टेनेबल रिसोर्सेज का यूज़ करते हैं, जिन्होंने सबसे ज़्यादा हिंडर किया है हमारे एनवायरनमेंट को। तो उनका ये मानना है कि जब हम बेसिक नीड्स की बात करते हैं ना कि बेसिक नीड्स को फुलफ़िल करना पड़ता है, तब हमें कहीं ना कहीं एनवायरनमेंट को हिंडर करना ही पड़ता है। मतलब डेवलपमेंट के लिए बहुत ज़रूरी है हम एनवायरनमेंट का यूज़ करें, बिकॉज हमारे पास सिर्फ वही है। तो जो, आ, जो क्वेश्चन होती है ना अनसस्टेनेबिलिटी की, वो अराइज ही नहीं होती अगर हम डेवलपमेंट की बात करें। डेवलपमेंट होगी तो एनवायरनमेंट कहीं ना कहीं हिंडर होंगी, ऐसा उनका मानना है, ठीक है। तो ओवरऑल ये चारों क्रिटिक्स थे, ये सारे पॉइंट्स थे जो इस चैप्टर में बताए गए। आपको कुछ भी अगर डाउट है या फिर एक्स्ट्रा चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, मैं एक्स्ट्रा बना दूंगी अगर कुछ टॉपिक जो मैंने छोड़े अगर आपको चाहिए तो।
Well I think it's okay but ठीक है। एंड बाकी आपको इसके notes हमारे Telegram चैनल पे मिल जाएंगे। तो तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।